नमस्कार, मैं भारती श्री बीसीएन न्यूज के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
शतक के करीब पहुँचा पेट्रोल, निन्यानवे दशमलव सत्तावन रुपए प्रति लीटर पर पेट्रोल, नब्बे दशमलव शून्य छह पर चल रहा डीजल। लौंग और काली मिर्च सुर्ख, गाड़ी की डिमांड से बढ़े भाव।
विदेशों में दोनों कीमतों के बीच घरेलू स्तर पर सोमवार को सोने चांदी के दाम बढ़ गए हैं। एमसीएक्स वायदा बाजार में सोना दो सौ सत्रह रुपए यानी शून्य दशमलव पैंतालीस प्रतिशत की मजबूती के साथ अड़तालीस हजार छह सौ इक्कीस रुपए प्रति दस ग्राम पर चल गया। सोना मिनी भी दो सौ बारह रुपए चढ़कर अड़तालीस हजार पाँच सौ अस्सी रुपए प्रति दस ग्राम पर रहा।
चांदी सात सौ तिहत्तर रुपए यानी एक दशमलव शून्य नौ प्रतिशत की मजबूती के साथ इकहत्तर हजार आठ सौ बाईस रुपए प्रति किलोग्राम के भाव पर पहुँच गई। चांदी मिनी सात सौ इकतालीस रुपए चमक कर इकहत्तर हजार आठ सौ बीस रुपए प्रति किलोग्राम बोली गई। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सोना हाजिर एक दशमलव नब्बे डॉलर की मजबूती के साथ एक हजार आठ सौ तिरासी दशमलव अस्सी डॉलर प्रति औंस पर पहुँच गया। जून का अमेरिकी सोना वायदा भी नौ दशमलव चालीस डॉलर चमक कर एक हजार आठ सौ छियालीस दशमलव दस डॉलर प्रति औंस बोला गया। चांदी हाजिर शून्य दशमलव इक्कीस डॉलर चमक कर सत्ताईस दशमलव छिहत्तर डॉलर प्रति औंस के भाव बिकी। Bureau report, BCN news.
हर सामान की तरह महँगाई की मार से ड्राई फ्रूट्स भी अछूते नहीं है। कोरोना काल में इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए विटामिन और प्रोटीन युक्त ड्राई फ्रूट्स की मांग बढ़ गई है। ड्राई फ्रूट्स में काजू, बादाम, किशमिश और पिस्ता के भाव में महँगाई के पर लगे हैं।
काजू करीब दो सौ रुपए प्रति 10 किलो यानी 20 से 30 रुपए प्रति किलो महँगा हुआ है। वहीं बादाम कुछ माह पहले पाँच हजार रुपए प्रति 10 किलो की रेंज में चल रहा था, जो कि अभी 6500 से 7500 रुपए प्रति 10 किलो की रेंज में आ गई है। थोक में पाँच हजार रुपए प्रति 10 किलो चलने वाला काजू सीधे पाँच हजार तीन सौ से पाँच हजार पाँच सौ रुपए पर आ गया है। वहीं चिल्लर बाजार में इसके अच्छे खासे भाव बढ़े हुए हैं। काजू के रॉ नट के भाव बढ़ने के कारण इसमें तेजी आई है। इसे में 400 नंबर का काजू 6000 से 6200 रुपए, 320 नंबर का 6600 से 6800 रुपए प्रति 10 किलो के भाव से चल रहा है। व्यापारियों के अनुसार अभी ड्राई फ्रूट्स में काजू और बादाम की अच्छी डिमांड है। कुछ महँगा होने के चलते लोगों को काजू और बादाम की अधिक कीमत चुकानी पड़ रही है। तंजानिया और गोवा के साथ अन्य स्थानों से आने वाले काजू के रॉ नट के भाव बढ़े हुए हैं। वहीं बादाम में प्रति किलो पर 40 से 50 रुपए की तेजी आई है। थोक में रेगुलर वाले के भाव 550 से 580 रुपए प्रति किलो और मोटे वाले के भाव 650 से 700 रुपए प्रति किलो चल रहे हैं।
अभी इसके भाव घटने की कोई भी संभावना नहीं है। काजू बादाम की तरह ही किशमिश और पिस्ता के भाव भी बढ़े हुए हैं। बाजार में किशमिश की 40 प्रतिशत की आवक हो रही है। किशमिश थोक में 30 से 40 रुपए बढ़कर 210 से 260 रुपए प्रति किलो पर पहुंच गए हैं। वहीं चिल्लर में इसके भाव 300 रुपए तक बताए जा रहे हैं। पिस्ते में 100 रुपए की तेजी आई है और इसमें शेल वाला पिस्ता 825 से 850 रुपए और सादा 1200 से 1400 रुपए प्रति किलो चल रहा है। अखरोट के भाव स्थिर बने हुए हैं। शेल वाला अखरोट के भाव 400 से 550 रुपए और गिरी 500 से 900 रुपए प्रति किलो चल रहा है। Bureau report, BCN news.
Corona virus से बचाने के लिए, इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए हर तरह के प्रयोग किए जा रहे हैं। इसके लिए बनाए जाने वाले काढ़ा के कप में गर्म मसालों ने उबाल ला लिया है। काली मिर्च के भाव में 50 से 70 रुपए की तेजी आई है। पिछले एक माह से लौंग और काली मिर्च के भाव सुर्ख बने हुए हैं।
पिछले एक माह से लौंग और काली मिर्च के भाव सुर्ख बने हुए हैं। कोरोना से बचाव के लिए आयुर्वेदिक काढ़े को लोग नियमित दिनचर्या में शामिल कर रहे हैं। इस महामारी से बचाव के लिए शरीर की रोग प्रतिरोध क्षमता बढ़ाने आयुर्वेदिक काढ़े का सेवन बढ़ा है। इसमें इस्तेमाल होने वाले काली मिर्च, लौंग व अदरक के दामों में लॉकडाउन के मुकाबले अब तेजी आई है। अधिकांश घरों में काढ़े का इस्तेमाल किए जाने से मसालों की खपत में 30 से 40 फीसद वृद्धि हुई है। लौंग में जहां सौ रुपए की तेजी आई है, वहीं कर्णफूल महंगाई के मामले में रिकॉर्ड बना रहा है। अप्रैल में 450 से 525 रुपए किलो बिकने वाली लौंग सौ रुपए तेजी के साथ 550 से 625 रुपए प्रति किलो पर आ गए है। इसी तरह 370 से 430 रुपए चलने वाली काली मिर्च इस समय 450 से 500 रुपए प्रति किलो पर जा पहुंची है। व्यापारियों के अनुसार मुख्य रूप से भारत, अमेरिका और यूरोप के देशों को मसाले का निर्यात करता है, लेकिन कोरोना काल में बांग्लादेश, मोरक्को, ईरान, मलेशिया और चीन जैसे देशों से भी भारतीय मसाले की मांग आ रही है। भारत के गर्म मसाले के साथ अन्य मसाले का भी निर्यात किया जाता है। मुख्य रूप से अदरक, हल्दी, धनिया, जीरा, तेज पत्ता, लहसुन, मिर्च, लौंग, करी पाउडर जैसे मसाले निर्यात किए जाते हैं। Bureau report, BCN news.
Petrol और डीजल के दाम लगातार रिकॉर्ड बना रहे हैं और इन सिटी में पेट्रोल की कीमत शतक लगाने की ओर है। पेट्रोल शतक से मात्र तिरालीस पैसे दूर है। चिल्लर चिल्लर में बढ़ती हुई पेट्रोल निन्यानवे दशमलव सत्तावन रुपए प्रति लीटर पर पहुंच गया है। वहीं डीजल के भाव भी नब्बे रुपए के करीब यानी नब्बे दशमलव शून्य छह रुपए प्रति लीटर पर पहुंच गया है।
पेट्रोल और डीजल के दाम में बढ़ोतरी से आम लोगों की नाराजगी सरकार के प्रति बढ़ती जा रही है। लोगों को एक तरफ कोरोना की मार पड़ रही है तो वहीं दूसरी तरफ पेट्रोल और डीजल की महंगाई की। कोरोना संक्रमण से लोगों का दवा के ऊपर काफी खर्च हो रहा है। अब पेट्रोल की लगातार बढ़ रही कीमत से आम आदमी की जेब हल्की हो रही है।
Bureau report, INBCN news.
Lockdown का असर किसानों के माल पर भी पड़ रहा है। थोक मंडी से माल बाहर नहीं जाने के कारण माल की कीमतों पर असर पड़ रहा है। किसान अपना माल मंडी में लेकर तो आ रहे हैं, लेकिन उनका माल कहीं और नहीं जा पा रहा है।
एपीएमसी में कुछ दिनों पहले तुअर और चने के भाव बढ़ोतरी तो मात्र 200 से 250 रुपए हुई थी, लेकिन गिरावट इससे अधिक 300 से 400 रुपए की हुई है। सप्ताह पर पहले जो चना 4,900 से 5,200 रुपए प्रति क्विंटल पर चल रहा था, वह अभी घटकर 4,700 से 4,850 रुपए प्रति क्विंटल पर आ गया है। इसी तरह तुअर भी घटकर 6,300 से 6,600 रुपए प्रति क्विंटल पर आ गई है। एपीएमसी थोक बाजार में इस समय आसपास के किसानों द्वारा करीब 3000 बोरा चना लाया जा रहा है। वहीं 1000 बोरे तुअर की आवक हो रही है। माल बाहर नहीं जाने के कारण एपीएमसी तक ही सीमित रह गया है। इससे भाव में भी गिरावट आई है। माल की कीमत घटने से किसानों की चिंता बढ़ गई है। वहीं सोयाबीन के भाव घट गए हैं। जो सोयाबीन के भाव 7,200 से 7,500 रुपए प्रति क्विंटल तक गए थे, वह अभी सीधे 300 से 400 रुपए गिरते हुए 6,700 से 7,200 रुपए प्रति क्विंटल पर आ गए हैं। इसकी आवक भी 800 से 1000 बोरे पर बनी हुई है। Bureau report, BCN news.
खबरें समाप्त करने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
शतक के करीब पहुंचा पेट्रोल, निन्यानवे दशमलव सत्तावन रुपए प्रति लीटर पर पेट्रोल, नब्बे दशमलव शून्य छह पर चल रहा डीजल। लौंग और काली मिर्च सुर्ख, गाड़ी की डिमांड से बढ़े भाव।
बिजनेस समाचार में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए INBCN NEWS। नमस्कार।